गर्मियों में गाय भैंस को पानी के साथ ये दो चीज़ मिलाकर पिला दो, हांफना तुरंत बंद हो जाएगा। देखो गर्मियों में यदि आपकी जो गाय भैंस हैं या अदर एनिमल्स हैं जो हाँफ रहे हैं, जिसकी वजह से उन्हें भूख नहीं लग रही है, प्यास नहीं लग रही है, साथ में जो दूध देने वाले पशु हैं उनमें दूध की मात्रा नहीं बढ़ पा रही है, तो उस स्थिति में आप उन्हें क्या देख करके जो मैं आपको बताऊंगा वह आप अपने पशु में उपयोग करा सकते हैं। चाहे आपका पशु प्रेग्नेंट हो, नॉन हो, ताज़ा ब्याई हो, यानी किसी भी तरह का कैटेगरी का पशु हो, और सभी तरह के पशु के लिए सेफ होगी वह। यदि आप अपने पशु को देंगे तो आपका पशु सेफ रहेगा। यदि आपके पशु का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई हो चुका है, उस स्थिति में यदि आप उसका टेम्परेचर का यदि कंट्रोल करा रहे हैं, टेम्परेचर को कंट्रोल कराने के बाद में उसको इंजेक्टेबल भी यदि आपने करवाया है, ट्रीटमेंट यदि आपने करवाया है, जो मैंने एक वीडियो बनाई थी उसमें यदि पशु का टेम्परेचर कंट्रोल नहीं हो पा रहा है, बहुत ज़्यादा हाई हो गया है, तो उस स्थिति में उसको टेम्परेचर को कंट्रोल करके तो उनमें आप सपोर्ट थेरेपी के तौर पर भी आप इनका उपयोग साथ में कर सकते हैं। या यदि आप अपने पशु को, जैसे आप गर्मियाँ पड़ रही हैं तो आप अपने पशु को यदि शुरुआती स्टेज में जो पशु हाँ पी नहीं रहे हैं उन्हें भी यदि आप स्टार्ट कर देंगे तो आपके पशु में इस तरह की दिक्कतें देखने को नहीं मिलेगी, जो कि पशु के लिए सेफ रहेगी। वीडियो जरूर लंबी होगी, लेकिन स्किप करके मैं देखना, पूरा देखना। इस चैनल पर भी नए आए हैं या पहली बार जुड़े हैं तो पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि इस चैनल पर सही, सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है। देखो, और इस चैनल की वीडियो जितना हो सकता है शेयर भी करें, आती है लाइक कर दिया करें, ज़्यादा मोटिवेट होऊंगा, अच्छी वीडियो लेकर के आऊँगा। देखो, जैसे यदि आपके पशु में क्या दिक्कत देखने को मिलती है, जब भी हम फील्ड में जाते हैं तो पशुपालकों की एक ही शिकायत रहती है कि पशु सुबह सुबह, यानी सुबह सुबह मॉर्निंग टाइम पे तो कुछ पानी भी पी लेता है, कुछ खा भी लेता है, लेकिन जैसे जैसे यदि थोड़ा समय निकलता जाता है, दो से तीन घंटे, दस बजना, ग्यारह बारह बजना, उस स्थिति में पशु खाना पीना बिल्कुल छोड़ देता है, मुंह फाड़ लेता है, मुंह से पानी डालता रहता है। कहने का मतलब है कि मुंह से वापस पानी डालता रहता है, पशुओं को सांस लेने में भी बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है। तो उस तरह की स्थिति में आप उनका उपयोग कर सकते हैं। इसी तरह से यदि आपके पशु में कोई भी क्रिटिकल स्टेज हो गई है, लू लग गई, यदि आपके पशु में लू की चपेट में आ गया, गर्मी हो गई यदि आपके पशुओं के शरीर के अंदर, तो भी आप उपयोग कर सकते हैं। इसी तरह से हीट स्ट्रेस, Heat Stroke, यानी हीट स्ट्रेस तनाव में यदि आपका पशु आ गया है, स्ट्रोक हो लग गया है, जिसकी वजह से आपका पशु हाँफना रुक नहीं रहा है, तो वहाँ पर भी आप उनका उपयोग अपने पशु में कर सकते हैं। सबसे बेस्ट और बेटर रिजल्ट है, वह अपने पशु को देना ही चाहिए। किसी भी तरह की वेदर के अंदर यदि आपके पशु में इस तरह की यदि दिक्कत हो जाती है, और रही बात जो गर्मी में हो रही है, तो आप इसका उपयोग करें। देखो, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि पानी, आप अपने पशु को जितना हो सकता है पानी पिलाएं। पानी जितना देंगे आपके पशुओं का टेम्परेचर कंट्रोल होगा। लेकिन अकेले पानी से आप अपने पशुओं को, यदि पशुओं का हाई टेम्परेचर हो चुका है, जो हाँफ रहे हैं, मुंह फाड़ करके सांस ले रहे हैं, अकेले पानी से कंट्रोल नहीं होंगे। तो आप अपने पशुओं को यदि जो भी पानी पिला रहे हैं, पानी के साथ यदि आप अपने पशुओं को जो मैं बता रहा हूँ वह देंगे। एक तो आप अपने पशुओं को देना है नमक, नमक ज़रूर ऐड करना है गर्मियों के मौसम में, क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत इलेक्ट्रोलाइट्स की होती है, जो कि पशुओं के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप नमक का उपयोग आप अपने पशुओं में करवाएं, सबसे अच्छा रिजल्ट लेना है तो, जो कि मैं दो चीज़ के अंदर नहीं गिन रहा हूँ। साथ साथ में आप अपने पशुओं को आंवले का उपयोग करें। आंवले का बहुत ज़्यादा उपयोग करना है, क्योंकि आंवले के अंदर विटामिन सी होती है पर्याप्त मात्रा में, और विटामिन सी का रोल जो पशु ज़्यादा Heat Stress, Heat Stroke में चला गया है, पशु बहुत ज़्यादा हाँफ रहा है या जिनका टेम्परेचर हाई हो चुका है, गर्मी ज़्यादा हो गई है शरीर के अंदर, तो उस स्थिति में आप आंवले का उपयोग पशुओं में ज़रूर करवाएं। देखो आंवला भी आप अपने पशु, नमक आप 20 से 50 ग्राम ऐड कर सकते हैं, बॉडी वेट ज़्यादा है तो 50 ग्राम, कम है तो 20 ग्राम। इसी तरह से आंवला 20 से 50 ग्राम दोनों की सेम डोज है। बॉडी वेट ज़्यादा है पशु का 500 केजी तक है तो 50 ग्राम पर डे आपको आंवले का चूर्ण, आंवले का चूर्ण आप पानी में घोल करके भी दे सकते हैं, बहुत स्वाद आता है, पशु बहुत चाव से पीता है। यदि आपका पशु, यदि कई पशु ऐसे होते हैं जो आंवले का चूर्ण यदि पानी में नहीं पीते हैं तो आप पानी में घोल करके जो भी बांट या दाना मिश्रण, यानी आप अपने पशु को जो भी बांट दाना मिश्रण दे रहे हैं उसके साथ मिक्स करके आप अपने पशु को दे दें। आंवला गर्मियों में पशु के लिए एक रामबाण है, इससे आपके पशु की भूख भी बढ़ेगी, प्यास भी बढ़ेगी, साथ साथ में दूध देने वाले पशु में दूध की मात्रा बढ़ेगी, और नमक और आंवले से आपके पशुओं में क्या होगा कि आपके पशु का डाइजेशन भी सही रहेगा, आपका पशु प्रॉपर खाएगा। और रही बात किसी भी तरह की आपके पशु में डिहाइड्रेशन में जाने से रोकेगा, यानी शरीर में ब्लड में पानी की कमी, यानी पानी की कमी यदि पशु के शरीर में हो जाती है, ब्लड में कमी आ जाती है, तो वहाँ पर पशु डिहाइड्रेशन का शिकार हो जाता है। जब डिहाइड्रेशन का शिकार हो जाता है तो पशु स्ट्रोक में चला जाता है, बैठ जाता है, खड़े होने में दिक्कत नहीं आती है। कई बार तो इस तरह की स्थिति हो जाती है कि पशु में सांस लेने में भी बहुत ज़्यादा तकलीफ आती है, टेम्परेचर बढ़ जाता है, इस तरह की दिक्कतें हैं। पशु ज़्यादातर दूध देने वाली जो विदेशी नस्ल की गायें हैं, एच एफ है, उनमें तो बहुत ज़्यादातर दिक्कतें देखने को मिलती हैं। लेकिन यदि जो इतना टेम्परेचर यदि बाहर बढ़ा हुआ है तो भैंस के अंदर भी इस तरह की दिक्कतें देखने को मिल रही हैं। हालांकि भैंसों में कम देखने को मिलती है, लेकिन देखने को मिल रही हैं। साथ साथ में आप अपने भैंस हैं, यदि नज़दीक यदि तालाब हैं तो वहाँ पर आपको छोड़ दें ताकि उसमें दिन में नहाती रहें और टेम्परेचर भी उनका कंट्रोल रहे। और वैसे नहीं है तो आप उन भैंसों को सुबह, दोपहर, शाम जितना हो सकता है पानी का उपयोग करें, जहाँ पर रखते हैं वहाँ पर पानी का उपयोग करें, जो कि मैं लगभग हर तरह की वीडियो में आपको ये बताता हूँ। तो एक काम तो जो मैंने आपको बताया ये पानी के साथ आपको मिक्स करके देना है। अब जो दूसरा काम बता रहा हूँ वह आप आपको इस तरह का एक पाउडर आप अपने पशुओं को पानी के साथ मिक्स करके देना है, जो कि पशुओं के लिए एक रामबाण है। तो वह पाउडर आता है जिस तरह से जूकेयर का पाउडर आता है, जूल जो आपको दिख रहा है, Zool Powder आता है जो स्क्रीन के ऊपर भी आपको दिख रहा है। इस पाउडर का उपयोग करना है।
क्योंकि इसके अंदर पर्याप्त मात्रा में vitamin C, buffer, electrolytes, probiotics, digestive energy and energy base होता है। इसके अंदर पशुओं के यदि हाँफ रहा है उसको कंट्रोल करता है। हीट स्ट्रेस, गैस एसिडिटी, यानी आपके पशु में गैस है, एसिडिटी बनी हुई है, दस्त है, इलेक्ट्रोलाइट्स है, उनको भी ये बैलेंस करने का काम ये पाउडर करता है। तो आप अपने पशुओं को यदि गर्मियों में यदि बचाना है हीट स्ट्रेस, Heat Stroke से, तो आप अपने पशुओं के लिए ये जो Zool Powder आता है इसका उपयोग कर सकते हैं। यदि ये नहीं मिल रहा है तो मैंने बहुत इस तरह के पाउडर बताए हैं, बहुत इस तरह की कंपनी के पाउडर आते हैं, उनको भी आप जो इलेक्ट्रोलाइट्स पाउडर आते हैं उनका भी आप उपयोग कर सकते हैं। कोई सा भी पाउडर हो वह आपको पानी के साथ घोल करके देना है। जैसे ये Zool Powder आता है, ये आप अपने पशु को पचास से सौ ग्राम आपको सुबह, यानी जिनका बॉडी वेट कम है तो 50 ग्राम, ज़्यादा बॉडी वेट है तो 100 ग्राम सुबह पानी के साथ घोल करके उस पशु को पिला देना है। इसी तरह से शाम को आपको 100 ग्राम, एक चीज़ तो आपको नमक व आंवला उसमें पानी में घोल लें और एक आप ये पाउडर पानी में घोल लें। आप ये दोनों चीज़ें यदि पानी में घोल करके आप अपने पशु को सुबह और शाम, यदि आप अपने पशु को लगातार 10 से 15 दिन या पंद्रह बीस दिन, एक महीना भी आप दे सकते हैं। जिन पशुओं में इस तरह की यदि दिक्कत है तो ये सभी तरह की दिक्कतों को कंट्रोल करता है। ये पाउडर आपके पशुओं को रूमन माइक्रोफ्लोरा को अपसेंट होने से बचाता है, साथ में डायरिया, दस्त, डिहाइड्रेशन, अन्य जितने भी गर्मी के अंदर जो दिक्कतें आपके पशु में देखने को मिलती हैं सभी को ये कंट्रोल करने का काम करता है। यदि आपके पास ये पाउडर नहीं मिल रहा है तो अदर जो बहुत इस तरह की कंपनियाँ हैं वह पाउडर बनाती हैं जो डिहाइड्रेशन को कंट्रोल करने की जिस प्रकार से बड़ी बड़ी कंपनियाँ, उनका भी आप प्रयोग कर सकते हैं। मैनकाइंड है, विरबेक है, अदर जो जितनी भी इंटास है, सभी कंपनियां जो पाउडर बनाती हैं उन पाउडरों का भी उपयोग आप कर सकते हैं। यदि ये मिले, ये मिले तो अच्छा है, नहीं मिले तो अदर पाउडर का भी आप उपयोग पानी के साथ घोल करके आपको देना है। इससे आप अपने पशु को हांफना तुरंत बंद हो जाएगा आपका पशु, और आपका पशु प्रॉपर खाएगा पिएगा, दूध की मात्रा बढ़ेगी, साथ साथ में आपका पशु स्वस्थ भी रहेगा बिना किसी नुकसान के, चाहे आपका पशु प्रेग्नेंट हो, दूध देने वाला, सभी तरह के पशुओं के लिए सेफ है। तब आप अच्छी तरह से समझ गए। इसी तरह से यदि आप मौसम में जिस तरह की दिक्कतें देखने को मिलेगी इसी के अनुरूप आपको चैनल पर वीडियो मिल जाएगी। तो वीडियो जितना हो सकता है शेयर कर दें जितने भी जो पशुपालक हैं उनके साथ, ताकि उन पशुओं को जल्दी रिकवरी ले सके। इंजेक्शन के बारे में जो मैंने बताया हुआ वीडियो भी देख सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। यदि पशु का बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर हो जाए, कंट्रोल नहीं हो रहा है, तो कौन से इंजेक्शन आपको लगाने चाहिए। Thanks, धन्यवाद।